मोकामा का चुनाव राष्ट्रीय जनता दल जीत चुकी है। और अब हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, कोई अधिकारी का भी ऐलान तो नहीं हुआ है, लेकिन मतों का अंतर और 15 राउंड की गिनती के बाद जो स्थिति है, अब हर कोई कहने लगा है जो वहां की राजनीति को समझता है कि अब वहां पर अनंत कुमार सिंह और राष्ट्रीय जनता दल दोनों का झंडा बुलंद हो चुका है और अब नीलम देवी को पिछाड़ना, उनको पीछे कर पाना सोनम देवी के लिए लगभग नामुमकिन हो चुका है। और इसीलिए अब कहा जा रहा है कि मोकामा में राष्ट्रीय जनता दल की जीत सुनिश्चित हो चुकी है और जो मतों का अंतर है वो लगभग 15,000 तक पहुंच गया है। 15वें राउंड की गिनती के बाद 15,000 का अंतर हो चुका है और 7-8 राउंड की गिनती बची हुई है। और कहा जा रहा है कि इसमें जो वोटों का मार्जिन है अब शायद ही जो भाजपा के उम्मीदवार सोनम देवी है वो पकड़ पाए। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। मोकामा उपचुनाव की जब से गिनती शुरू हुई तब से लगातार राष्ट्रीय जनता दल ने बढ़त बनाए रखा। कहीं भी भाजपा को मौका नहीं मिला कि वो एक भी बार कहीं भी राजद की जो नीलम देवी हैं उनको छू पाए या उनको पीछे कर पाए। हमेशा से मतों का अंतर बना रहा और अब धीरे धीरे जैसे जैसे गिनती आगे बढ़ती जा रही है मतों का जो अंतर है वो कभी भी कम नहीं हुआ, बल्कि लगातार हर राउंड के साथ बढ़ते जा रहा है। 15वें राउंड के बाद जो स्थिति है, सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि 15वें राउंड तक जो नीलम देवी है, तेजस्वी यादव की राजद की उम्मीदवार, तो अनंत कुमार सिंह की पत्नी, उनको 58,536 वोट मिल चुका है। मतलब कि नीलम देवी को 58,536, तो वहीं जो सोनम देवी है भाजपा की, नीलम देवी के मुकाबले उनको 44,321 वोट। अगर आप यहां पर वोटों का अंतर देखेंगे तो लगभग 14 से 15,000 हो जाता है, यानी कि अब लगभग 15,000 के वोटों का अंतर दोनों के बीच में हो चुका है। और जैसे जैसे कि आप गौर करेंगे तो 10 राउंड के बाद 11वां राउंड, 12वां राउंड, 13 राउंड जब कंप्लीट हुआ तब धीरे धीरे मतों का अंतर बढ़ता ही गया। 14वें राउंड में मतों का अंतर थोड़ा और बढ़ा और 15वें राउंड में मतों का अंतर लगभग 15,000 के आसपास हो चुका है। और अब इसीलिए कहा जा रहा है कि अब इस मार्जिन को पकड़ पाना, इसको मिटा पाना भाजपा के उम्मीदवार सोनम देवी के लिए लगभग नामुमकिन हो चुका है। और मोकामा राष्ट्रीय जनता दल या कह लीजिए कि अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी चुनाव वहां की जीत चुकी है। सबसे बड़ी बात कि मोकामा में सिर्फ यही दो उम्मीदवार हैं जो लड़ाई में हैं, जिनको वोट मिल रहा है। इनके अलावा बाकी कोई भी उम्मीदवार वहां पर लड़ाई में है ही नहीं। मतलब मोकामा में सीधे तौर पर सिर्फ दो लोगों का चेहरा पहले भी था, चुनाव परिणाम में भी दो लोगों का चेहरा, बाकी प्रत्याशी तो 1000 वोट लाने के लिए भी तरस रहे हैं। बाकी मोकामा का अब तक का जो अपडेट था, हमने आपको बताया कि नीलम देवी अब 60,000 के आंकड़े को छू रही हैं, तो वहीं जो सोनम देवी हैं भाजपा की, वो अब तक 50,000 को भी नहीं क्रॉस कर पाई हैं। बाकी आगे जो कुछ नया अपडेट, जो कुछ नई जानकारी उपचुनाव के परिणाम से जुड़ी हुई आएगी, वो सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल एक बार और हम आपको बता दें कि मोकामा में राजद की जीत लगभग निश्चित हो चुकी है। अब वहां से लगभग तय हो चुका है कि अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी वहां की विधायक बन चुकी है। तो अभी आधिकारिक ऐलान नहीं हुआ है क्योंकि गिनती कुछ राउंड की बाकी है, लेकिन अब कुछ राउंड की गिनती में भाजपा के उम्मीदवार कहा जा रहा है कि नीलम देवी को पीछे नहीं कर पाएंगी। बाकी अंतिम परिणाम क्या होगा यह देखना महत्वपूर्ण होगा। आप जनता जंक्शन के साथ बने रहिए, जो कुछ आगे जानकारी आएगी, जो कुछ नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक हम पहुंचाते रहेंगे। बाकी वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीछे घनश्याम खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।